नमस्कार दोस्तों आज हम आपके लिए लाए हैं बहुत ही खास वीडियो फली और काच्रे की सबजी अगर आप चाहते हैं कि आपकी सबजी स्वाधिस्ट बने तो वीडियो को भीना स्केप किये पूरा देखें पहले आपको फली और काच्रा अच्छे से दो करके बिगा लेना है 30-40 मिनट तक बिगा करके रखे ये अच्छे तरके से भीग जाएगा बाद में इसे उबालने कुकर में 5-7 सिती आने तक रखें देखें ये अच्छे तरके से उबल गया है अब एक भरतन लें उसमें 2-3 चमस दही डालें फिर फली और काच्रा डालके अच्छी तरह से मिला लें जब तक हम इसे मिला रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें इसे अच्छी तरह मिलाने के बाद इसी में आप मसाले भी डाल दें मसाले में आपको डालने हैं लाल मेच धनिया पाउडर हल्दी मसाले में आपको डालने हैं लाल मेच धनिया पाउडर हल्दी इसे डालके मिला भी लें और हाँ इसमें नमक डालना ना भूलें के बाद उसमें जीरा डाल दे और जीरा बुने तक रुके उसके बाद आपको उसमें हींग डालने हैं और हींग डालने के बाद मिक्स की हुई सबजी भी डाल दे और अच्छी तरह से उपर नीचे करके चला लें हम अपने चैनल पर नई नई रेसिपिस लाते रहते हैं नीचे दिये गए बेल बुटन पर क्लिक करने से जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी ये सबजी आप तब बना सकते हैं जब आपको समझना आए कि खाने में क्या बनाना है ये एक डडिशनल रेसिपि है जो बहुत ही स्वादिस्ट बनती है ये सबजी मात्र दस मिनट में ही बनकर तयार हो जाती है इसे थोड़ी देर गैस पर पकाए और देखिए ये थोड़ भी सवाल हो तो आप हमें कॉमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं आज के लिए बस इतना ही हमारे साथ वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद